इस क्वेश्चन में find out the value of I मतलब current in the given circuit, in the given circuit मतलब यहाँ इंडिकेट किया है इस वायर में करंट आपको बताना है। तो देखिए क्या होगा, इधर से करंट यहाँ से फ्लो करेगा, ट्वेंटी से करंट ऐसे फ्लो करके गया, ट्वेंटी से यहाँ पे करंट आया। अभी इसके पास दो रास्ता है करंट के पास, इधर जाने का रास्ता है और इधर जाने का, राइट। अभी करंट को जिस रास्ते में कम रेजिस्टेंस है उस रास्ते में करंट ज़्यादा जाता है, ये सही बात है, बिल्कुल सब लोग मानते हैं इसको। अभी इस करंट के पास दो रास्ता है, एक रास्ता ये है पहला रास्ता और दूसरा इधर जाने के लिए है। इधर वाले रास्ते में रेजिस्टेंस है ही नहीं। अभी हमको ये पता है कि करंट रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अब इस रास्ते में रेजिस्टेंस ज़ीरो है तो करंट क्या होगा, इनफाइनाइट। तो इन्वर्स रेशो में डिवाइड करना होता है, इन्वर्स रेशो में करंट को। तो जिस रास्ते में रेजिस्टेंस होता ही नहीं है सारा करंट उसी रास्ते में आ जाता है। अगर इधर एक ओम भी हो जाता, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ओम भी होता तो ज़रूर इधर ज़्यादा करंट जाता और दूसरे साइड में कम आता। अब इधर ज़ीरो पूरा का पूरा ज़ीरो है, यानी मैक्सिमम करंट इधर ही फ्लो कर जाएगा, तो सारा का सारा करंट इसका इस साइड में आ जाएगा। समझ में आया ये बात? यानी कि ये करंट तो उधर जाने से रहा, उधर जाने से रहा, ये इधर उसको शॉर्टकट पाथ मिल गया करंट को, बिना रेजिस्टेंस वाला रास्ता मिल गया तो इधर आ जाएगा। दूसरी तरफ अब देखें, दूसरे तरफ से इधर से जो करंट आएगा वो बिल्कुल इससे यहाँ तक आएगा करंट। अभी इसके पास भी दो रास्ता है, ये सोचेगा इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ, तो इन्वर्स रेशो में बढ़ता है। इधर रेजिस्टेंस चूँकि है ही नहीं, यानी कि सब करंट इधर ही आ जाएगा। थोड़ा सा भी रेजिस्टेंस होता तो ज़रूर उधर भी जाता उसका, लेकिन इधर तो ज़ीरो, एकदम ज़ीरो रेजिस्टेंस मिला है, यानी करंट फुल जितना है मैक्सिमम फ्लो करेगा, नो अपोजिशन है इधर, तो सब करंट इधर आ जाएगा। तो इसका टोटल करंट इधर आ गया और इसका इधर चला गया, तो बीच में कोई भी करंट नहीं हुआ, तो इसका आंसर क्या हो गया, ज़ीरो।